मॉर्निंग बच्चों, निकाल जी सेवन्थ क्लास की हिंदी की बुक। हमारा फ़र्स्ट लेसन कंप्लीट हो गया था। हमारा सेकंड लेसन चल रहा था। सेकंड लेसन में हमने बात की थी हिम्मत और ज़िंदगी की। कल हमने हिम्मत और ज़िंदगी के बारे में दो पॉइंट पढ़े थे। ज़िंदगी की दो सूरत। ज़िंदगी को हम दो प्रकार से जी सकते हैं। एक तो जो दुख, दो, जो कष्ट, जो कांटे हमारे सामने हैं, उनसे, उनके ऊपर चलते हुए अर्थात संघर्ष करते हुए या तो सफलता को प्राप्त कर लें या फिर दूसरी सूरत में हमने ये पढ़ी थी, या फिर क्या करें, जिस हम कंडीशन में हम बैठे हैं, उसी कंडीशन में, उसी कंडीशन में हम अपने आप को ढाल लें। इनमें बताया गया था मतलब गरीबों की आत्माओं की हम जोली बन जाए, अर्थात जिस प्रकार गरीबी सोचता है कि ये मेरे जीवन में क्या है, केवल गरीबी ही लिखी गई है, मैं आगे कुछ नहीं कर पाऊँगा, आगे पीछे जो जीवन आपने पाया है, उसी जीवन में रहकर अपना जीवन बिना संघर्ष के जीवन जीना कोई ज़िंदगी नहीं मानी गई है। इसलिए पहली सूरत क्या बताई गई है? सर्वश्रेष्ठ बताई गई है। तो पहली सूरत अर्थात पहले बार ज़िंदगी का पहला मकसद यही बताया गया है कि हमें क्या करना चाहिए? संघर्ष करते हुए, लड़ते हुए, कांटों से कांटों को फूलों में बदलते हुए हमें आगे से आगे बढ़ते रहना चाहिए। इस प्रकार से हमने बात की थी। आगे देखिए, इसमें बताया गया है, अमर रास्ता आगे ही आगे निकल रहा हो तो फिर असली मज़ा तो पाँव बढ़ाते जाने में ही है। असली मज़ा किसमें बताया गया है? पाँव बढ़ाते जाने में। कहने का मतलब ये बताया गया था, कल हमने बात की थी ज़िंदगी की दो सूरत, उसमें पहले सूरत में यही बात कही गई थी कि आगे से आगे, आगे निकल रहा हो तो फिर असली मज़ा तो पाँव बढ़ाते रहने में। आगे से आगे जब तक मुसीबतें नहीं आएगी, जब तक दुख नहीं आएगा, हमें आगे बढ़ने में मज़ा नहीं आएगा। अगर ज़िंदगी में दुख आएँगे और उनको हम पार करते रहेंगे, तभी हमें ज़िंदगी का असली आनंद आ पाएगा। आगे देखिए, साहस की ज़िंदगी सबसे बड़ी ज़िंदगी होती है। साहस की ज़िंदगी सबसे बड़ी ज़िंदगी होती है। ऐसी ज़िंदगी की सबसे बड़ी पहचान यह है कि वह बिल्कुल निडर, बिल्कुल बेखौफ होती है। साहसी मनुष्य की पहली पहचान यह है कि वह इसकी चिंता नहीं करता कि तमाशा देखने वाले लोग उसके बारे में क्या सोच रहे हैं। कई बार क्या होता है कि जो लड़कियाँ अक्सर होती हैं तो वह क्या करती है, कुछ सोच कर आगे बढ़ती है, सोचती है कि हमने ये कदम उठाया तो हमारे आसपास के लोग सोचेंगे कि यह लड़की कितनी खराब है, यह इस मतलब लोगों की सोच ऐसी हो जाती है जिससे इंसान क्या होता है, आगे बढ़ने से अपने कदम पीछे कर लेता है, अर्थात आगे नहीं बढ़ पाता है। तो कहने का मतलब ये है कि जो लोग सोच रहे होते हैं उनके बारे में व्यक्ति नहीं सोचता है, जिसको आगे बढ़ना होता है केवल वह अपने जीवन के बारे में सोचता है। जनमत की उपेक्षा कर, करके जीने वाला व्यक्ति या जीने वाला आदमी दुनिया की असली ताकत होता है। जनमत की उपेक्षा करके, अर्थात जो लोग उपेक्षा करते हैं उनकी उपेक्षा करके जीने वाला आदमी दुनिया की असली ताकत, मतलब जो लोग बुराइयां करते हैं उनसे उनकी अपेक्षा न करके उनकी उपेक्षा करके ही असली जीवन जीना होता है। और मनुष्य को प्रकाश भी उसी आदमी से मिलता है जो संघर्ष करते हुए आगे बढ़ता है। पास पड़ोस को देखकर चलना यह साधारण जीव का काम है। जो आसपास के लोगों को सोचकर चलते हैं कि लोग क्या कहेंगे, हमें इनके अनुसार चलना चाहिए, वह इंसान जीवन में कभी भी आगे नहीं बढ़ सकता है। क्रांति करने वाले लोग अपने उद्देश्य की तुलना न तो पड़ोसी के उद्देश्य से करते हैं और न अपनी चाल को पड़ोसी की चाल देखकर मध्यम बनाते हैं। मतलब जिसको सफलता हासिल करनी होती है वे आसपास वाले खड़े लोगों को, लोगों के बारे में यह नहीं सोचते कि वो मेरे बारे में क्या सोच रहे हैं। जो लोगों के बारे में सोचकर कार्य करता है वह कभी भी जीवन में सफल नहीं हो पाता है। साहसी मनुष्य उन सपनों में ही रस लेता है जिन सपनों में कोई व्यवहारिक अर्थ नहीं होता है। अर्थात समाज में जो कार्य कर रहा होता है वह समाज के अनुसार, ताकि समाज को बुरा ना लगे, उसके अनुसार यदि कार्य करेगा तो वह सफलता को हासिल नहीं करेगा, वह साहसी भी नहीं माना जाएगा, वह अपने सपनों को कभी पूरा नहीं कर पाएगा। जो इंसान साहसी साहसी मनुष्य वही माना जाएगा जो अपने सपनों को आनंद के साथ में पूरा करता है, बेखौफ पूरा करता है, उसे ही हम क्या कर, व्यवहारिक अर्थ नहीं है, वह सैद्धांतिक अर्थ माना जाता है जिन सपनों में कोई व्यवहारिक अर्थ नहीं है। झुंड में चलना और झुंड में चलना, यह भैंस और भेड़ों का काम होता है। झुंड में कौन चलती है? भेड़ें। और झुंड में कौन चलते हैं? भैंस। तो ये क्या करती है? झुंड में ही तो चलती है और झुंड में ही चरती है। भैंस और भेड़ का क्या काम होता है? झुंड में चलना और झुंड में ही चलना। सिंह तो बिल्कुल अकेला रहने पर ही मग्न रहता है। ये उदाहरण के तौर पे बताया गया है कि जिंदगी हसला असली जीवन क्या होता है, वास्तविक जीवन क्या होता है, संघर्षशील जीवन क्या होता है, उसके बारे में ये बताया गया है। जो लोग झुंड बनाकर अर्थात समाज को देकर, आसपास के लोगों को देखकर यदि यदि अपना जीवन व्यतीत करता है तो वह क्या कहलाता है? भैंस और भेड़ों के रूप में ही माना जाता है। वह कभी भी सक्सेस नहीं हो पाता है। सिंह की तरह बनो। सिंह किस प्रकार से होता है? वह अकेला रहने में मग्न रहता है, उसे किसी से कोई मतलब नहीं होता है। इस प्रकार से ये लेसन में इतना बताया गया है। आगे की बात हम कल करते हैं, ठीक है। Thank you.